नमस्कार जहिंज अभारत वेल्कम टू जैपूर वे साफ़सभी का बहुत बहुत स्वागत हैं दोस्तों जीवन सिंग शेरपूर जो की काफी दिनों से आठ जनवरी भोपाल जनांदोलन के लिए तैयारिये कर रहे हैं 21 सुत्रिय मांगो को लेकर उनका ये आंदोलन है और अब कहा ये जा रहा है कि इस आंदोलन को सरकार द्वारा रोकनी कोशिश की जा रही है ऐसी खबरे आ रही है जीवन सिंग शेरपूर खुद इस बारे में उन्होंने आरोप लगाए है कि सरकार इसी कोशिश कर रही है मंजीत पाल सिंग सामराज जो के आनंद पाल सिंग के भाई है वो भी अब जीवन सिंग शेरपूर के समर्थन में आ गए है जीवन सिंग शेरपूर के समर्थन में उन्होंने पोस्ट करी है उनके वो मित्र भी है मंजीत पाल सिंग सामराज ने उनके साथ जो अपनी फोटो जब शेयर करते हुए सोसल मीडिया पर एक पोस्ट किया है जिसमें उन्होंने लिखा है लोगों ने बार-बार कोशिश की मिट्टी में दबाने की उन्हें नहीं मालूम की मैं बीज हूँ आदत है मेरी बार-बार उग जाननी की था यानि कि उन्होंने जीवन सिंग शेयरपूर के बारे में यह कहा है कि ऐसा हो रहा है प्रशासन द्वारा सरकार द्वारा कि यह आंदोलन में कुछ जो इतना बड़ा आंदोलन होने जा रहा है यह कहीं न कहीं ना हो ऐसी बार-बार जीवन सिंग में यह पोस्थ करी है और जिवन सिंग शेर्पूर के सपोर्ट में वह आ गए है रविंद्र सिंग भांटी ने भी उनके सपोर्ट में पोस्ट करी थी वह भी उनके मित्र है और इस आंदुलन को लगातार युवाओं का समर्थन मिल रहा है जहां जहां जो जा रहे हैं जीवन सिंग शेरपुर जो कहीं ने कहीं युवाओं का जोस देखने को मिल रहा है युवाओं का हुजून जो उमड रहा है उनके समर्थन में सरकार के लिए मुश्किले खड़ी हो सकती ह अगर जैसी उनकी पिछली रैली आ रही है लाखो लाखो की इस बार भी अगर ऐसा होता है तो कहीं कहीं सरकार के लिए मुश्किल खड़ी हो सकते है क्योंकि इसी वर्ष चुनाव है वर्ष के अंत में और कहीं कहीं ये रैली प्रभाव डाल सकती है बहुत बड़ा अगर शेरपूर के नेतरतों में ये जो आंदलन होने जा रहा है इसको लेकर मद्यप्रदेश में पूरे में हाइप है और पांच जन्वरी को भी जो कई संगठन है मुख्यमंत्री से लेकर जो बातचीत को जो बात आई थी उसमें क्या फैसला होता है क्या निकल कर आता है तो दो हिन जोए भारत वांदे मातर